दोस्तो आरपीफ यानि की रेलवे पोर्टेक्शन फोर्स में दोस्तो 9500 से ज़्यादा वैकेंसी निकल कर सामने आने का अनुमान जताया गया है रेलवे में बारावी पास ज़्याओं के लिए निकली बंपर वैकेंसी 18-35 साल तक की उमर के कैनिडेट्स कर सकेंगे अपलाई दोस्तो भारती रेलवे में सरकारी नौकरी के त्यारी कर रहे ज़्याओं के लिए अच्छी खमर है रेलवे सुरक्षाबल में कंस्टेबल और सहायक उप निरिक्षक ASI के 9500 पदों पर वैकेंसी निकाली है जिसके लिए बारावी पास से लेकर ग्रेजिवेट के रेलवे सुरक्षाबल के निकारी के वेबसाइट पर जाकर अपलाई कर सकते हैं जिसमें कंडिडेट्स का सेलेक्षन रिटेन टेस्ट के साथ डॉक्मेंट वेरिफिकेशन और इंटर्विव के अदार पर किया जाएगा सेक्षिनिक जोग्यता दोस्तों बारावी पास रखी गई है और वही उप निरिक छक यानि की एस आई के लिए ग्रेजिवेशन रखी गई है आई उसी में 18-35 साल रखी गई है सेलेक्षन प्रोसेस उमिदवार का चैन डॉक्मेंट वेरिफिकेशन रिटेन एक्जाम और इंटर्विव के अधार पर किया जाएगा आवेदन सुल्क में आपको 100 रुपिया का सुल्क देना होगा और जरूरी डॉक्मेंट जो है दोस्तो यह योग्यता परमाणपत, रधार का ड्राइविंग लेसेंस, पैन का जाती परमाणपत, निवास परमाणपत, जन्र परमाणपत, रोजगार का जाले का रेजिश्ट पिशना नहीं है, लेकिन हम फिर से ट्यूटर एंडल पर जाकर फैक्ट चेक इंडिया पर गए, तो यहां पर सीधा सीधी लिखे गया है कि बहुत सारे वेबसाइटों जा रहा है, यह फवाँ फैला जा रहा है कि 9500 आर्पीएफ में वेकेंसी निकल कर सामने आने वाली है, जो कि बिलकुल फरजी है, बहुत सारी वेबसाइट और बहुत सारे आपको यूटूब चैनल पर यह देखने को मिलता है, और फैक्ट चेक इंडिया एक बहुत ही बिश्वसनी है, और भारत सरकार दोरा निर्मीत वेबसाइट है, जो कि फैक्ट बताता है कि यह क्या खबर जो चल रहा है अभी मीडिया में, सोशल मीडिया में सही है या फिर गलत है, तो यहाँ पर फरजी का मोहर लगा हुआ है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, तो दोस्तों ऐसे किसी भी चैनल पर बिश्वास और ऐसे किसी भी विबसाइट पर बिश्वास ना करें, और इस स्वास भी करते हैं, तो मिरते हैं नेक्ट वीडियो में, जैहिंद बंदे मातरम,